Brought to you by Tecno Camon 30 series.
नमस्कार, Bihar Tak देख रहे हैं आप, मैं हूं आपके साथ अनिकेत कुमार। देखिए, इस वक्त हमारे साथ वरिष्ठ पत्रकार अरुण पांडे सर हैं और हम अरुण पांडे जी से बात करेंगे कि क्या नीतीश कुमार बिहार का मुख्यमंत्री पद छोड़ केंद्र में बड़ी जिम्मेदारी लेने जा रहे हैं। क्योंकि देखिए, जिस तरीके से बीते दिन नतीजे आए और केंद्र में जो है वो गठबंधन की सरकार है, bjp खुद पूर्ण बहुमत में नहीं है, यानी कि jdu और पीडीपी की भूमिका जो है वो बहुत महत्वपूर्ण रहने वाली है। ऐसे में चर्चाएं खूब होने लगी है कि नीतीश कुमार जो है अपनी शर्तों को लेकर के दिल्ली पहुंच गए हैं और दिल्ली में जो है नीतीश कुमार अपने शर्तों के अनुसार एक नई जिम्मेवारी भी ले सकते हैं। क्या मुख्यमंत्री खुद बिहार के मुख्यमंत्री बने रहेंगे या फिर एक बार फिर से केंद्र में कुछ जिम्मेदारी जो है वो नीतीश कुमार लेने जा रहे हैं। इन सब तमाम बातों पर चर्चा करेंगे और जानने की कोशिश करेंगे वरिष्ठ पत्रकार अरुण पांडे सर से। सर, क्या लगता है जिस तरीके से चर्चाएं जो है चल रही थी कि मत जो मतगणना होंगे और उसके बाद जो चुनाव के नतीजे आएंगे, बिहार में बहुत कुछ बदल सकता है, नीतीश कुमार मुख्यमंत्री पद छोड़ सकते हैं या फिर bjp जो है उन्हें मैनेज करके केंद्र में ला सकती है, क्या कुछ होगा? नीतीश कुमार तो पहुंच गए वहां पर।
देखिए, नीतीश कुमार पहुंचे हैं, कोई शर्त और मांग लेकर नहीं गए हैं। अभी तो केंद्र में नरेंद्र मोदी को तीसरी बार प्रधानमंत्री बनाना है, उसके लिए जितनी सारी औपचारिक औपचारिकता पूरी होनी है, इसलिए कि एनडीए को बहुमत मिला है। इस बारी बात सही है कि bjp अपने दम पर अकेले सरकार नहीं बना सकती है, उसको दो दो सौ बहत्तर का जादुई आंकड़ा है, पूरा नहीं हुआ है, दो सौ चालीस सीटें जीते हैं, तो सहयोगी दलों का समर्थन सहयोग अपेक्षित हो गया, अनिवार्य हो गया है। तो आज नीतीश कुमार जदयू के अध्यक्ष हैं ना, वो गए हैं इसलिए कि अब नई सरकार जो बनेगी उसके लिए जो सारी औपचारिक, आज तो प्रधानमंत्री वो राष्ट्रपति से भी मिलेंगे नीतीश कुमार और चंद्रबाबू नायडू, और समर्थन पत्र पार्टी की ओर से देने वाले हैं। ये सारा प्रोग्राम तय हो गया है। उसी तरह चिराग भी देंगे अपनी पार्टी की ओर से। तो ये आज जो नई सरकार का गठन हो, नौ तारीख को संभवतः प्राइम मिनिस्टर का ओथ होना है, इसके लिए आज गए हैं, कोई शर्त मांग को लेकर नहीं गए हैं। एक चर्चा जो आपने चुनाव के दौरान जो या राजनीतिक गलियारे में हुआ करती है कि अब नीतीश जी की जो सेहत है, नीतीश जी का की उम्र है, या जो केंद्र की राजनीति में जाएंगे और इस चुनाव में तो उन्हें बल मिल गया है, जितनी सीटें bjp ने जीती उतनी सीट जदयू ने जीती है, बारह बारह। तो केंद्र की राजनीति में भी जाएंगे तो नीतीश जी की सहमति से ना जाएंगे, कोई उनको जबरन ले नहीं जाएगा। और केंद्र की राजनीति में यदि जाएंगे तो उन्हें कोई महत्वपूर्ण दायित्व पद भी मिलेगा। तो
तो क्या बिहार में मुख्यमंत्री बदल सकते हैं नीतीश कुमार पद छोड़ करके?
तो वो भी कहना है, यदि केंद्र में उनको कोई महत्वपूर्ण दायित्व मिलेगा तो कोई ऐसा होता है क्या कि केंद्र में भी मंत्री रहे, कोई और पद मिले और राज्य में भी मुख्यमंत्री बने रहेंगे? ऐसा नहीं ना होगा। देखिए, अभी राज्यसभा की दो सीटें भी खाली हो गई हैं, एक मीसा भारती और विवेक ठाकुर, वो दोनों दोनों सीटें खाली होंगी।
विवेक ठाकुर,
दस दिनों के अंदर इस्तीफा देना यही नियम बना हुआ है।
तो अब राज्यसभा के लिए तो भी कोई दिक्कत नहीं है, जिस किसी को केंद्र की राजनीति में जाना है उसको ये राज्यसभा के मेंबर चले। और राज्यसभा की के लिए एक चाह
क्या आप ये इशारा करें कि नीतीश कुमार राज्यसभा के मेंबर बन के कुछ केंद्र में?
अभी तक राज्यसभा का मेंबर नहीं बने हैं नीतीश जी, तीन सदनों के मेंबर बन चुके हैं।
हम्म।
मुझे वो याद है जब सुशील मोदी राज्यसभा जा रहे थे तो कभी वो ने मजाकिया लहजे में कहा था कि सुशील जी का तो चारों हाउस हो गया, अभी हमारा तीन हाउस हुआ है।
हम्म। हम्म। हम्म।
तो लोग कह रहे थे कि लगता है कि नीतीश जी की चाहत है राज्यसभा जाने की।
हम्म।
तब भी चर्चा होती थी कि अब वो केंद्र की राजनीति में जाएंगे जैसी बात होती है।
हम्म।
तो देखिए अभी चर्चा है, फिर केंद्र की राजनीति में नीतीश जी जाएंगे उनकी सहमति से जाएंगे।
हम्म।
और राजहित में देखिए बिहार विधानसभा का चुनाव अगले साल नवंबर में होने हैं।
हम्म।
ये तो मुझे लगता है कि नीतीश जी के नेतृत्व में इस बार चुनाव नहीं लड़ा जाएगा।
हम्म।
तो नीतीश जी यदि पद छोड़ेंगे, आपने चर्चा में भी बात पूछ दी है, तो उनकी इच्छा से वो पद छोड़ेंगे तो केंद्र में कोई पद मिलेगा, केंद्र की राजनीति में जाएंगे तो स्वाभाविक है ना।
हम्म। हम्म।
यहाँ bjp सबसे वो jdu से भी बड़ा दल है हाउस में, तो इस बार bjp का ही कोई मुख्यमंत्री होगा।
हम्म।
फिलहाल ये है, लेकिन इस सभी चर्चाओं के बीच है। अभी कल ही परसों और अभी इसी महीने कुछ नहीं होने जा रहा है, लेकिन इस संभावना से इनकार आप नहीं कर सकते हैं कि हो सकता है।
ये हो सकता है। चलिए, तो देखिए वरिष्ठ पत्रकार अरुण पांडे सर हमारे साथ थे और उन्होंने बड़ी बात कही है कि कुछ भी हो सकता है, क्योंकि बिहार के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार विधान परिषद, विधानसभा और लोकसभा के मेंबर रह चुके हैं। एक सदन, एक जो है हाउस है राज्यसभा, जहां पर अभी तक नीतीश कुमार नहीं गए हैं। अब नीतीश कुमार की इच्छा थी, उन्होंने पहले कई बार जाहिर किया है, तो हो सकता है कि नीतीश कुमार राज्यसभा के मेंबर बन जाए और केंद्र में एक बड़ी जिम्मेदारी जो है वो संभाल सकते हैं। अनिकेत कुमार, Bihar Tak, पटना।